हमारे पास फिल्म और ड्रामा क्रिटिक हारून शुएब मौजूद हैं। हारून साहब कैसे हैं आप? गुड मॉर्निंग। और ये जो फिल्म है इसके बारे में क्या कहेंगे आप? Taxali Gate बड़े चर्चे हैं इसके।
Taxali Gate.
जी अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग।
वालेकुम वालेकुम सलाम।
मॉर्निंग <clears throat> बिल्कुल जी, Taxali Gate के बड़े चर्चे हैं और जिस तरह आपने कहा कि you know जहाँ जहाँ उर्दू बोली समझी जाती है अक्रॉस the border भी, भारत में भी लोगों ने पाकिस्तानी ड्रामास देखे हुए हैं और वो पाकिस्तानी ड्रामा से बहुत इम्प्रेस रहते हैं। नवाजुद्दीन सिद्दीकी साहब का आपने जिक्र किया, अभी जर्मनी के एक टेलीविज़न के साथ इंटरव्यू में उन्होंने पाकिस्तानी ड्रामास का ख़ास तौर पे जिक्र किया और कहा कि वो पाकिस्तानी ड्रामों के स्क्रिप्ट से बहुत मुतासर हैं और वो उम्मीद करते हैं कि ऐसे स्क्रिप्ट्स इंडिया में भी उनको अवेलेबल हों। इसी तरह आपने सुशांत सिंह की बात की तो उन्होंने भी, क्योंकि देखिए इंडियन ड्रामा जो है ना वो कभी भी वो मुकाम हासिल नहीं कर सका। वो जो रियलिज्म है ना जो कि पाकिस्तानी ड्रामे में झलकता है वो इंडियन ड्रामों में कहीं भी नज़र नहीं आता।
हम्म।
तो इस हवाले से पाकिस्तानी ड्रामों ने
इंडियन ड्रामा में तो सिर्फ था क्या क्या क्या
जितनी जितनी प्लास्टिक सर्जरीज इंडियन ड्रामों में होती है दुनिया में कहीं नहीं होती मेरे ख्याल।
और जितना मेकअप और भारी ड्रेसेस और भारी ज्वेलरी पहनकर वो सोने के लिए जाती
जी जी
किचन में किचन में भी काम करते
है उनकी हीरोइन
बिल्कुल बिल्कुल
हैं।
किचन में भी, वो एक्सेप्टेबल ही नहीं है, समझ में नहीं आता।
उनसे बड़ी खूबसूरत, उनसे कुछ भी कुछ भी और नहीं मिलता, उनसे सिर्फ मीम्स मिलती हैं जो कि हम <laughs> अक्सर देखते हैं सोशल मीडिया के ऊपर। भारतीय ड्रामों का मजाक उड़ाया जाता है।
अच्छा, फिल्म के बारे में फिल्म के बारे में क्या कहेंगे आप?
जी, फिल्म के बारे में Taxali Gate बहुत इंटेंस फिल्म, एक सीरियस सब्जेक्ट के ऊपर बनाई हुई फिल्म। अबू अलीहा आपको पता है कि वो अक्सर फिल्में बनाते रहते हैं और जहाँ पे पूरी फिल्म इंडस्ट्री इस वक्त स्ट्रगल करी है, अबू अलीहा एक ऐसे इंसान है जिसको इस बात का क्रेडिट तो ज़रूर मिलना चाहिए कि वो मुसलसल अपनी कोशिश करते रहते हैं, छोटे स्केल की फिल्में बना बना कर वो स्क्रीन्स पर लगा रहे हैं ताकि लोग चाहे थोड़ी ही तादाद में आ रहे हैं लेकिन सिनेमाज आबाद रहें, कुछ ना कुछ सिनेमाज स्क्रीन्स बची रहेंगी तो जब बड़ी फिल्म आएगी तो उनके लिए एक स्क्रीन अवेलेबल होगी।
सही सही।
तो इस तरह अबू अलीहा अपना कंट्रीब्यूशन कर रहे हैं। Taxali Gate भी एक बड़ी खूबसूरत इंटेंस फिल्म है और शायद सबके देखने में या सबके लिए वो उस तरह पुरकशिश ना हो, लेकिन जो लोग संजीदा सिनेमा देखना चाहते हैं उनको Taxali Gate देखकर मज़ा आएगा। आयशा उमर ऑफ कोर्स एक बहुत बड़ी अट्रैक्शन है।
हारून वैसे बहुत अच्छी बात है कि पाकिस्तान में अगर अच्छी मूवीज़ बन रही हैं और सिनेमा को फ़रोग़ मिल रहा है, लेकिन हम इसमें एक कंसिस्टेंसी नहीं देख पाते। क्या वजह है कि लंबा इंतज़ार करना पड़ता है किसी अच्छी फिल्म के लिए?
बिल्कुल अजीम, आप सही कह रहे हैं। अच्छा, वो सिर्फ यही नहीं है कि इंतज़ार करना पड़ता है, बल्कि अभी इंडस्ट्री ने अपने आप को एज एन इंडस्ट्री भी तस्लीम नहीं किया है। तो हम ये देखते हैं कि चार फिल्में अगर अच्छी बन गई हैं तो वो चारों ईद की रिलीज़ के लिए इंतज़ार कर रही होती हैं और
हाँ जी जी जी
हम्म।
इकट्ठी ही रिलीज़ हो जाती हैं। तो वो आपस में ही एक दूसरे के साथ मुकाबला करते करते वो दो हफ्ते बाद वो सारी फिल्में उतर जाती हैं, तो और उसके बाद एक लंबा गैप आ जाता है।
कंपटीशन करनी होती
तो ये जो है ये एक चीज़ है जिसके ऊपर फिल्म इंडस्ट्री को खुद भी सोचना पड़ेगा, फिल्म साजों को और डिस्ट्रीब्यूटर्स को, कि वो स्पेस आउट करें। जब अच्छी फिल्में तीन चार बन गई हैं तो उनको स्पेस आउट करें।
हाँ जी
हर माह एक फिल्म आ सकती है, क्योंकि फिल्म देखना, सिनेमा जाना एक फैमिली के लिए एक महंगा शौक है।
बिल्कुल।
अच्छा हारून, हम देखते हैं पाकिस्तानी ड्रामों की तारीफ़ें हो रही हैं और पाकिस्तानी ड्रामों की स्टोरीज़ और वहाँ पर जो कैमरा वर्क है और जो वहाँ पर रियलिटी दिखाई जाती है वो बड़ा पसंद किया जाता है। तो फ़िल्में क्यों नहीं हम इस तरह की बना सकते?
बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। और अब कुछ फ़िल्में बनी भी हैं इसी तरह, आप कमली से देखें और Taxali Gate तक, तो उस तरह की फ़िल्में भी बनती हैं। देखिए, पाकिस्तानी सिनेमा को अपनी लैंग्वेज डिफ़ाइन करने की ज़रूरत है, जैसे ईरानियन सिनेमा ने की है, और फिर लोगों का मिजाज आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ आ जाता है।
हम्म।
मुझे लगता है कि वर्ल्ड ओवर अब फिल्म, जो फिल्म बीन है, फिल्म के शायकीन हैं, वो बड़े स्केल की फ़िल्मों से ज़्यादा पसंद करते हैं कि वो एक छोटे स्केल की ह्यूमन इंटेंस इमोशनल स्टोरी देखें। तो Taxali Gate एक ऐसी ही फिल्म है।
हम्म।
मेरे ख्याल में इस दौरान जबकि वो फिल्म लगी हुई है, जो भी सिनेमा को पसंद करते हैं, सिनेमा को एक्सपीरियंस करना चाहते हैं, वो जाकर ज़रूर Taxali Gate देखें।
ठीक।
अच्छा हारून, एक और ट्रेंड भी है, हम ये देखते हैं कि मूवीज़ में या ड्रामाज में कॉपी का जो एक ट्रेंड है वो बड़ा चलता है, तो ये पूरी दुनिया में ही मशहूर है या सिर्फ हमारे हमसाया मुल्क इसमें जो है वो बाजी ले जाते हैं?
हम्म।
पाकिस्तानी ड्रामों के कई किरदार हैं जो कॉपी कर लेते हैं वो।
बिल्कुल ऐसे ही है। और देखिए अजीम, ये भी एक वही बात है कि इंस्पिरेशन और कॉपी के बीच की कहीं की कहानी है। पाकिस्तान में भी बहुत से लोग हैं जो कि मुख्तलिफ दुनिया के सिनेमा से और टेलीविज़न से और म्यूज़िक इंडस्ट्री से इम्प्रेशन लेते हैं, लेकिन इंडिया वाले तो खैर जो है ना वो ब्लेटेंटली चीज़ें उठाते हैं और छाप लेते हैं।
इंप्रेशन लेते हैं।
अभी वो मैं उस दिन भी देखा था।
अभी तक हमने देखा था हमारे गाने, हमारे सॉन्ग्स चोरी होते थे, अब हमारे ड्रामे चोरी होना शुरू हो गए हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तेरे बिन ड्रामा जो है मुर्तसिम और वो जो दूसरा है, क्या नाम है
<laughs> जी जी।
मीरब,
उसका,
मीरब वाला,
मीरब।
मीरब, उनके खिलाफ और खिलाफ क्या कह रही हूँ, उन, उनको देखते हुए बिल्कुल उसी तरह का उन्होंने फिल्म में करेक्टर बना दिया।
मीरब तेरे हाँ बिल्कुल। और मज़े की बात यह है कि हमारा तो एक ड्रामा था, लेकिन उन्होंने अपनी फिल्म में उस सीक्वेंस को बिल्कुल उसी तरह
हाँ जी।
हम्म।
यूज़ किया कि जी जी कि वो फिर वो बेहोश हो जाती है लड़की और वो गिरती है। कीर्ति सेनन और शाहिद कपूर की जो नई फिल्म आ रही है तेरी बातों में ऐसा उलझा जिया, उसमें उन्होंने बिल्कुल फ्रेम टू फ्रेम वही सीन जो है ना वो उसी तरह इस्तेमाल कर लिया।
हम्म।
और एक और आपको मज़े की बात बताऊं, एक सोनी टीवी के ऊपर एक प्रोग्राम आ रहा है कामना, एक एक ड्रामा सीरियल है, वो जो है वो कहानी बिल्कुल मेरे पास तुम हो से ली गई है।
सही।
सो वो अब जो है वो ये देख रहे हैं कि अरे <laughs> कंटेंट की कमी है तो फिर पाकिस्तानी ड्रामे देखें, वहाँ से चीज़ें
अच्छा।
जा।
उठाते हैं और <laughs> फिल्मों में और ड्रामों में।
और और उनकी मेरे पास तुम हो को तो बहुत से इंडियन जो अदाकार थे उनकी जानिब से सराहा गया और बड़ा अप्रिशिएट किया गया कि बहुत ज़बरदस्त स्टोरी है, बड़ा अच्छा निभाया गया है किरदार को।
जी जी।
तो यानी अब हमें ओरिजिनल
लेकिन कॉपी कॉपी होती है और ओरिजिनल ओरिजिनल होता है।
<laughs> अच्छा अरुण, ये बताइएगा कि दुरानिया कितना मैटर करता है, क्योंकि हमारे ड्रामास जो हैं वो एक मुख्तसर टाइम के लिए होते हैं, 10-15 एपिसोड, 20-25 एपिसोड, उसमें वो ड्रामा कंक्लूड हो जाता है। जब हम इंडिया में देखते हैं तो वहाँ पर सोप्स हैं जो कि पता नहीं कितने कितने लंबे चलते हैं, तो शायद ये भी एक वजह हो सकती है जिसमें इंटरेस्ट, हाँ, नस्ल दर नस्ल ड्रामों का इंटरेस्ट बरकरार नहीं रह पाता
नस्ल दर नस्ल चल रहे हैं। वो पता नहीं एक ड्रामा था ये रिश्ता क्या कहलाता है, मैं छोटी थी, मैं स्कूल जाती थी तब से वो चल रहा है, अब मेरी बच्ची स्कूल जाती है वो ड्रामा अभी तक चल रहा है।
और वो ड्रामा चल रहा है।
बिल्कुल इसी तरह वो सास भी कभी बहू थी, वो देखते देखते बहुत सी बहुएं जो थी वो सास बन गई और
सास हो गई,
से बन गया।
<laughs> जो सासें थी
एग्जैक्टली।
तो ये बिल्कुल बिल्कुल ये भी ट्रेंड इंडिया का एक बड़े अरसे से चल रहा है। मेरे ख्याल में कोई इतना हेल्दी ट्रेंड नहीं है। अब कुछ अनफॉर्चुनेटली पाकिस्तान में भी देखिए ये सारी टीआरपीज की गेम है। टीआरपी जिस चीज़ को आ रही होती है, मिल रही होती है, वो चैनल चाहता है कि वो वो सीरियल चलता रहे चलता रहे। तो अब पाकिस्तान में भी ये ट्रेंड कहीं कहीं हमें नज़र आ रहा है कि लोग फॉलो कर रहे हैं, लेकिन मेरे ख्याल में ये कोई मस्बत ट्रेंड नहीं है और ये अल्टीमेटली जो है ये ड्रामा इंडस्ट्री को और ड्रामों की क्वालिटी को नुकसान ही पहुँचाएगा।
हम्म, बिल्कुल।
सो
जी जी।
हम्म।
इससे ज़रा दूर ही रहना चाहिए। ड्रामे की एक कहानी होती है और वो कहानी जब अपने इख्तिताम तक पहुँचे तो ड्रामे को बाइज़्ज़त तौर पर ख़त्म कर देना
अच्छा
बिल्कुल बिल्कुल ख़त्म करना
चाहिए।
हारून, इस वक्त कौन से से बेहतरीन पाकिस्तानी ड्रामे हैं जो अवाम की तवज्जो हासिल करने में कामयाब रहे हैं?
चाहिए।
एक तो इश्क मुर्शिद हो गया, दूसरा जाने जहाँ।
जी, बिलाल का ज़िक्र आप लोग कर रहे थे। अच्छा, मुझे मुझे बड़ी शहरबानो आपकी बात पसंद आई।
हाँ।
आपने कहा जी वो आ, आ, किसी को अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए।
हाँ। <laughs> मतलब किसी को क्या पता था ये बच्चा बड़ा होकर इतना हैंडसम और इतना टैलेंटेड होगा।
तो बिलाल की तस्वीर बिल्कुल बिल्कुल माशाल्लाह बिलाल जो है वो इश्क मुर्शिद में जी फजल बख्श के किरदार में बहुत अच्छे लग रहे हैं।
हम्म।
दुर्रेफिशां शबरा बनी हुई हैं और वो अब कहानी जो है ना वो मुझे लगता है कि समेटनी शुरू कर देनी चाहिए चैनल को, क्योंकि अब वो जो है ना वो भी ड्रैग होना शुरू हो गई है।
हाँ जी। ड्रैग होना शुरू हो गई है।
बिल्कुल।
पिछली किस पिछली किस्त में हमने देखा कि कुछ भी नया नहीं आया, वही चीज़ें जो हम दो तीन किस्तों से देख रहे हैं वही आगे बढ़ती जा रही हैं।
हम्म।
तो मैंने जिस तरह कहा कि ये ट्रेंड जो है ये कहानी को तवील करते जाना क्योंकि आपको टीआरपीज मिल रही हैं, ये कुछ इतना अच्छा ट्रेंड नहीं है। सो हमने इसकी बात की, इसके बाद खई
अच्छा, वैसे ये पहले से रिकॉर्डेड नहीं होते ड्रामे क्या? इनके एपिसोड्स पहले से रिकॉर्डेड नहीं होते?
नहीं जी,
तवील कर सकते हैं?
नहीं नहीं नहीं, वो वो दौर गया शहरबानो जब पहले से पूरा ड्रामा रिकॉर्ड कर लिया जाता था। अब जो है वो चार पांच किस्तों के बाद देखा जाता है, किरदार बढ़
अच्छा।
हम्म।
जाते हैं स्क्रीन पे, उनका स्क्रीन टाइम बढ़ा दिया जाता है, किस्तें बढ़ जाती
बिल्कुल।
ओके, ये तो आपने मुझे बड़ी ज़बरदस्त बात बताई आज।
हैं, नए ट्रैक्स उसमें ऐड हो जाते हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल। अब तो जो मार्केटिंग और टीआरपी है वो सारा गेम जो है वो उन्हीं के हाथ में होता है। वो बताते हैं कि किस ड्रामे को कितना लंबा चलाते जाना है, किस किरदार को कितना टाइम देना है, उसके सीन्स बढ़ा दिए जाएं, उसके सीन्स कम कर दिए जाएं। तो ये सब कुछ जो है ये साथ साथ चल रहा होता है।
जैसे हमने सुना था कि इश्क मुर्शिद की अगर एक दो एपिसोड जो एंड था वो पहले से रिवील हो गया, उसके बाद उन्होंने चेंज किया, ऐसी कोई खबरें आ रही थी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल ऐसा भी है। फिर तेरे बिन पे जिस तरह वो एक ख़ास मौके पे कहानी पहुंची थी <clears throat> Meerab और मुर्तसिम की, तो जहाँ पर लोगों ने कहा ब्लैक बैकलैश आया कि जी ये
जी। तेरे बिन कह रही थी, मेरे मुंह से इश्क मुर्शिद निकल गया, तेरे बिन नहीं कह रहा था।
जी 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 बिल्कुल, तेरे बिन में उन्होंने एंडिंग को थोड़ा सा चेंज किया था क्योंकि लोगों का बैकलैश आने लगा कि ये आपने क्या दिखाया, तो एक हफ्ते के अंदर अंदर कहानी को बदला गया।
जी। और एक और एक और ड्रामा था अहद वफा, उसका भी मैंने सुना था कि उन्होंने एंड चेंज किया था।
और
इसका मतलब है कि मुझे अब समझ आई उस बात की कि अब वो उस तरह से रिकॉर्डेड नहीं होते।
जी जी
ट्रेंड्स देखकर पूरी स्टोरी चेंज की जाती है ना।
हाँ।
जी जी। अभी इश्क मुर्शिद में आप देखें वो जो जो साहब भले का किरदार अदा कर रहे हैं वो जो है वो उनका किरदार आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता जा रहा है।
हारून जी।
हर एपिसोड में उनके अलग से दो तीन सीन डाल दिए जाते हैं क्योंकि वो पॉपुलर हैं।
बिल्कुल, क्योंकि उनको पसंद किया जा रहा है।
पॉपुलर है, ठीक है।
जी।
हम्म।
बहुत शुक्रिया आपका हारून शुएब, आपने Suno Pakistan को वक्त दिया और जो है इस वक्त एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री को लेके बिलखसूस पाकिस्तानी ड्रामास को लेके उस पर अपनी राय जो है वो दी।